Good morning students, आज अपने 9.1 exercise करने जा रहे हैं, जिसका नाम है निर्देशांक जामिती, पिछली क्लास में अपनोंने दो बिंदूओं के बीच की दुरी याद करना सीखा था, आज अपने को क्या है, कोई त्रीबुज के बिंदू दिये वे होंगे, आपको सिद करना होगा कि दिया गया त्रीबुज समभाहू त्रीबुज है, या समधी वाहू त्रीबुज है, या समकोन त्रीबुज है, इसके लिए अपने क्या किया करेंगे, उसकी तीनों बुझाये ग्याद किया करेंगे, तीनों बुझाय करके अपने चेक किया करेंगे, कि समधी वाहू है, तो दो बचो इसको शुरू कर रहे है 7 number question है P बिंदू के निर्दे सांक दिये है क्या हूँ के दिये है और किसके दिये है R के दिये है आपको सिद्ध करना है कि ये P क्या हूँ R है ये समकौन त्रीबुज के सीव से तो सबसे पहले बचो मैंने distance ग्याद करनी की सबसे पहले P क्याओ के बीच की दुरी ग्याद की P क्याओ के बीच की दुरी ग्याद कर रहे है बीच की दुरी का formula है बचो X1-X2 की whole square पलस Y1-Y2 की whole square X1 P X1 की value क्या बोलो 2 X2 की value क्या है minus 2 minus minus plus 2 Y1 की value है minus 2 और Y2 की value है बचो अपने पास 1 यह रहा बचो मेरे पास 4 की square minus 3 की square अब जैक करना बचो 4 की square करोगे 16 आएगा 3 की करोगे 9 आएगा यह रहा बचो 25 25 का अपने पास कितना रहा 5 दिकाई यानि की जो P क्या हो बुजा होगी उसकी लंबाई कितनी है 5 एकाई है उसके बाद चेक करोगे पास अपने क्या करने है क्या हूँ आग याद किया बचो फिर वोई बीच की दुरी का फोर्मूला इक्स नो साथ सिर्श की माइनगे इक्स च्टू की होड स्क्टूर य वन न है इसकी लंबाई है आ क्स वन एक्स वन की वैलू है म painful happen य न की वैलू है एक्स रहेगा बचो मेरे पास माइनस 7 की स्क्वेर माइनस 1 की स्क्वेर ये रहेगा बचो 49 पलस 1 यानि की क्या है बचो 50 तीक आई जो क्या हुआर है वो आया रूट 50 का है अपने पास इसको अपने लिख सकते है बचो 2 इन्टू 25 और 25 का क्या होता है 5 और रूट 2 उसके बाद फिर चेक करना बचो अपने गयाद करने है पी या फिर बीच की दुरी का फोर्मुला x1 माइनस x2 की होर स्क्वेर y1 माइनस y2 की होर स्क्वेर x1 कितना है 2 x2 कितना है 5 y1 कितना है माइनस 2 y2 कितना है 2 ये रहेगा बचो अपने पास माइनस 3 की स्क्वेर माइनस 4 की स्क्वेर ये रहेगा 9 परस 16 यानि की 25 और 25 का कितना आएगा 5 इकाई ये रहेगा क्या हूँ आ रहा है इसकी लंबाई कितनी है 5 root 2 है अब अपने क्या देख रहे हैं कि P क्या हूँ और PR बड़ाबर है तो rule के according ये त्रीबुज सम्धी वाहू त्रीबुज दो है यानि कि 2 बजाएं बड़ाबर आ गई तो सम्धी वाहू त्रीबुज दो है अब आपको चेक करना है कि क्या ये आपका सम्धी व्ती व्ती है या नहीं है इसके लिए अपने क्या करेंगे अपने pathogors रव्ती है बचो current square lung square और अधार square current समसे बड़ी वुझा current होती है तो समसे बड़ी वुझा आपने रूल के कोड़ी कौन सी है फाइव रूट टू लंग इन दोनों बुजाओं का यूद करेंगे इन में से एक लंग रहेगा और एक आधार रहेगा यह रहा बुचो यह रहा 25 फिट 25 यह कितना आया 50 और यह आया 25 इंटू 2 यानि कि 50 इक को लाया यानि कि पाइथो गोश्पर्मे को फोलो कर रहे हैं तो यह जो बिंदू हैं किसके सीर्स हैं समकोन तरी जा... कोन है यह हां बचो अपने फिट करने जा रहे हैं एट नंभर जीसमें आपको चार बिंदू दिये हुए हैं बताना है कि ये वर्ग के सीर्स है आपको पहला बिंदू अपनों ने का P 1-2 और क्याओ बिंदू है 3-0 और R बिंदू जो है वो है 1-2 और जो S बिंदू है वो है minus 1-0-0 अपने इसका rough डायग्राम ला रहे हैं बचो अपनों ने यूँ डायग्राम लाया है इसका इसको का P क्याओ R S सबसे पहले चत्रबूज के लिए अपने सबसे पहले उसकी चारों मुझाई याद करेंगे तो सबसे पहले मैं P क्याओ याद कर रहा है बीच की दूरी का अपना फोर्मला होचो X1 माइनस X2 की होल स्क्वेर Y1 माइनस Y2 की होल स्क्वेर अब जेक करना X1 X1 की वैल्यू है वचो अपने पास क्या है 1 X2 की वैल्यू क्या है वचो 3 Y1 की वैल्यू क्या है माइनस 2 Y2 की वैल्यू क्या है वचो 0 ये रहेगा वचो अपने पास माइनस 2 की स्क्वेर फिर माइनस 2 की स्क्वेर यानि कि यह आएगा बच्छो 4 पलस 4 तो अपने पास रहेगा रूट 8 यह रहेगा यानि कि आप इसको कह सकते हो जो 2 रूट 2 एक आई इसी प्रकार बच्छो अपने क्या हुआ अरग्याद कर रहे हैं फिर फोर्मुला बीच की दुरी का एक्स 1 माइनस एक्स 2 पलसर Y1 माइनस Y2 की होज़के X1 जो क्या हो के निर्दे साथ होंगे वो X1 और Y1 रहेगा X1 की वैल्यू है 3 और X2 X2 की वैल्यू क्या है वच्छो 1 Y1 Y1 की वैल्यू क्या है 0 तो y2 की value क्या है 2 यह रहेगा वच्छो अपने पास 2 की square plus minus 2 की square यानि कि यह वच्छो अपने पास आया 4 plus 4 यानि कि फिर क्या आया root 8 और root 8 को सौरूप करेंगे 2 root 2 का यह अपने पास आगया यह आगया अपने पास क्या हुआ अब वच्छो अपने आरस ग्याद करने जा रहे हैं क्या ग्याद करने आरस चारों बुजाएं ग्याद कर रहा हूँ वच्छो हर बार मैं बीच की दुरी का formula लगा रहा हूँ उससे उसकी length आती रहेगी अपने पास x1 अब x1 कुल सा होगा यह x1 है यह y1 है यह x2 है और यह क्या है y2 है x2 की value है बुचो 1 sorry x1 की value है 1 x2 की value है minus 1 minus minus plus y1 की value है 2 y2 की value है 0 तो यह रहेगा बुचो 2 की square पलस 2 की square यानि की 4 पलस 4 तो यह अपने पास आएगा बचो root 8 और root 8 को अपने बार बार score कर रहे है क्या है 2 root 2 है उसके बाद बचो मैंने ps याद किया फिर वोई बीच की दुरी का formula x1 minus x2 की whole square y1 minus y2 की whole square x1 x1 अपने पास 1 x2 x2 है बचो अपने पास minus 1 minus minus plus 1 y1 y1 है बचो अपने पास minus 2 y2 y2 है बचो 0 यह रहेगा 2 की square plus minus 2 की square यानि की 4 plus 4 यानि की root 8 और root 8 का 2 root 2 है यह बचो अपने चार भुझाएं गयाद कर दी चारों भुझाएं क्या आई है बराबर आईये बचो p kya u r r s और p s चारों क्या आईये बराबर आईये अपने पास अब 4 भुझाएं बराबरों या तो वो सम चत्रबुझ होगा और या क्या होगा वर्ग होगा अब ये अपने कैसे चेक करेंगे कि ये वर्ग है या समचत्रबुझ है तो अपने इसके लिए इसके विकर्ण ज्याद करेंगे बच्छो यदि वर्ग के विकर्ण बराबर है तो ये वर्ग रहेगा otherwise ये क्या रहेगा समचत्रबुझ रहेगा अपने चेक कर रहे हैं बच्छो, सब से पहले PR की distance find डिए, किसके distance find की PR की, फिर वोई बीज की दुरी का formula, हाँ बच्छो, X1, X1 कितना है, 1, X2, X2 कितना है बच्छो, फिर 1, Y1, Y1 कितना है बच्छो, माइनस 2, Y2, Y2 कितना है बच्छो, 2, यह रहेगा बच्छो, 0 की square, पलस, माइनस 4 की square, यानि कि यह रहेगा, 0 पलस 16, और यह रहेगा 16, 16 का कितना है गा, 4 एकाई, यह बच्छो अपने पास कोन आ गया, PR आ गया, अब बच्छो अपने क्या उस और गयात करेंगे, क्या गयात करेंगे, क्या उस, फिर बीज की दुरी का फोर्मूला, X1 माइनस X2, Y1 माइनस Y2, X1, X1 क्या है गोलो, 3, X2, X2 क्या है, माइनस 1 माइनस माइनस पलस 1, Y1 क्या है, 0, Y2 क्या है, 0, तो यह रहेगा आपके पास, 4 की स्क्छेर, पलस 0 की स्क्छेर, यानि की 16 पलस 0 यानि की 16 यानि की 4 इक आई अब बच्चों अपने चेक कर रहे हैं कि जो अपने पास result आया है इसमें अपने पास 4 बुझाएं बराबर है बच्चों और विकर्ण क्या है बराबर है यदि चारों बुझाएं और उसके विकर्ण क्या हो, बराबर हो, तो ये अपने पास क्या होता है, वर्ग होता है, यानि कि बच्चों अपने पास कौन कौन बराबर है, P क्या हो, बराबर है क्या हुआ, बराबर है RS, और बराबर है PS, और उसके विकर्ण PR, और कौन बराबर ह यदि विकर्ण बराबर नहीं होते तो यह सम चत्रबूज होता अब यह क्या है अतै पी क्या वारस किसके निर्देश आंग है वर्ग के निर्देश वर्ग के सीर्ष है इस प्रकार बच्चों आप चेक किया करोगे कि दियागा चत्रबूज वर्ग है आयत है सम चत्रबूज है या वो क्या है आपका समानतर चत्रबूज है रूल यही रहेगा समानतर चत्रबूज में आमने सामने की बुझाएं बराबर होंगी लेकिन विकर्ण बराबर नहीं होंगे आयत में आमने सामने की बुझाएं बराबर होंगी लेकिन वर्गर्ण उसके क्या होंगे बराबर होंगे इस तरीके से बच्चो आप चेक किया करोगे कि चत्रबुद सम चत्रबुद है या समांतर चत्रबुद है आयत है या क्या है वरग है ये करने का प्रोसेस था इस मेथट बच्चो आप अगरे इसके next question करोगे